क्या Anju को Pakistan में सरकारी नौकरी मिलने वाली है या फिर Anju का प्यार नसरुल्लाह को भारत खींच लाएगा? क्या Anju अपने दो बच्चों को लेकर हमेशा के लिए Pakistan चली जाएगी? नमस्कार, मैं हूं अंकिता धवन और आप देख रहे हैं Nation Speaks. Pakistan की सीमा लांघ कर आई seemahaidar की कहानी का अभी तक अंत नहीं हुआ था कि Anju नाम की एक महिला Pakistan ही पहुंच गई। ये सीमा पार वाला प्यार इन दिनों चर्चा में बना हुआ है। पड़ोसी मुल्क पहुंची Anju के केस में आए दिन नई कहानी अब सामने आने लगी है। ताजा मामले की अगर बात करूं तो Anju के शौहर नसरुल्लाह ने नए-नए दावे भी कहे हैं। उन्होंने कहा है कि Pakistan सरकार Anju को सरकारी नौकरी और घर भी देने वाली है। साथ ही साथ उन्होंने एक और दावा भी किया है। उन्होंने कहा है कि कुछ ही दिनों में Anju भारत पहुंचेगी और अपने बच्चों को वापस Pakistan भी लेकर आएगी। अगर वो वापस मुल्क नहीं आई तो वो खुद सरहद पार करके Anju को लेने हिंदुस्तान भी पहुंच जाएंगे। Pakistan के रहने वाले नसरुल्लाह ने मीडिया से बातचीत करते हुए ये सब कहा है। उन्होंने कहा है कि Pakistan सरकार Anju को नौकरी के साथ-साथ एक घर भी देने वाली है। Anju ने अपना धर्म परिवर्तन भी कर लिया है और उन्होंने ये भी आशंका जताई है कि जल्द ही उन्हें Pakistan की नागरिकता भी मिल सकती है। वो जो कुछ भी कर रही है वो अपने मर्जी से कर रही है। Anju अगस्त के महीने में भारत पहुंचने वाली है और अपने बच्चों को साथ लेकर भी आएगी। साथ ही साथ उन्होंने एक और शक भी अपना इसमें जाहिर किया है। उन्होंने कहा है कि अगर Anju भारत वापस लौटकर चले गई तो शायद उनकी वहां पर हत्या भी हो सकती है। उन्होंने कहा है कि Anju ने उनसे ये बात कही है कि अगर मैं भारत पहुंची तो मुझ पर हमला भी हो सकता है। वो अगस्त के महीने में भारत पहुंचेगी और बच्चों को वापस लेकर Pakistan भी आ जाएगी, ऐसा उनके यानी कि Anju के शौहर नसरुल्लाह का कहना है। उन्होंने इसमें यह भी कहा है कि अगर वो भारत से वापस नहीं आती है तो वो खुद सरहद पार करके भारत जाएंगे और Anju और उनके दोनों बच्चों को वापस Pakistan भी लेकर आएंगे। नसरुल्लाह ने साथ-साथ ये भी कहा है कि Anju अगर भारत वापस जा रही है तो उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि उनके दोनों बच्चे इस समय भारत में मौजूद है और वो सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों को वापस लेने के लिए भारत जाएगी और फिर अपने बच्चों को भारत से वापस Pakistan भी लेकर आएगी। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से Anju का जो मामला है वो काफी ज्यादा गर्मा चुका है। उनके पिता का भी बयान सामने आ रहा है, उनके पति का भी बयान सामने आ रहा है और साथ ही साथ उनके गांव वाले भी ये कह रहे हैं कि अब वो Anju को बिल्कुल भी इस गांव में मानने वाले नहीं है। साथ ही साथ उनके पिता ने भी साफ तौर पर ये कह दिया है कि उनके लिए Anju अब मर चुकी है और वो उनसे कोई भी वास्ता नहीं रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर Anju भारत वापस आ भी जाती है तो वो उनके घर पर बिल्कुल भी नहीं आएगी। पिछले कुछ दिनों से आपने सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वीडियोस वायरल होते हुए देखी होगी, जिसमें उनका प्री वेडिंग शूट यानी कि Anju और नसरुल्ला का प्री वेडिंग शूट भी काफी ज्यादा वायरल होता हुआ नजर आ रहा है और इससे साफ जाहिर हो रहा है कि वो अपनी मर्जी से ही Pakistan गई है, उन पर कोई भी दबाव नहीं बनाया गया है। साथ ही साथ ये भी खबरें सामने आई थी कि उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन भी कर लिया है और साथ ही साथ उन्होंने Anju से बदलकर अपना नाम फातिमा भी रख लिया है, जिस पर उनके पति नसरुल्ला का ये कहना है कि उनके ऊपर कोई भी दबाव नहीं बनाया गया है, वो अपनी मर्जी से ही अपना नाम बदलकर, अपना धर्म बदलकर अपनी मर्जी से Pakistan पहुंची है और उनके साथ फिलहाल खुश भी है। इस पर जो है अरविंद जो उनके पति है, या कहा जाए कि उनके एक्स हस्बैंड है, या कहा जाए कि उनके प्रेजेंट हस्बैंड है, क्योंकि अभी तक ये साफ तौर पर नहीं हो पाया है कि क्या अरविंद और Anju का तलाक हो गया है या फिर नहीं। कहा जा रहा है कि पिछले काफी समय से तलाक को लेकर भी उनकी चर्चाएं काफी ज्यादा बनी हुई थी, कोर्ट में उनका केस भी चल रहा था, तीन सालों से ये केस चल रहा था, लेकिन अभी तक उनका तलाक नहीं हुआ है। जिस पर अरविंद ने कहा है कि कानूनी तौर पर देखा जाए तो अब वो जो है पहले से ही शादीशुदा थी और वो दूसरी शादी बिल्कुल भी नहीं कर सकती थी। इस पर अब वो उन पर केस भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि Anju के Pakistan जाने के बाद पति अरविंद का बयान आया है। उन्होंने कहा है कि उसका तलाक होने वाला है और मामला कोर्ट में है। वहीं इस मामले में पति अरविंद का कहना है कि आज तक उसे इस मामले में कोई अदालत से नोटिस नहीं आया है। मीडिया से बातचीत करते हुए अरविंद ने कहा है कि Anju ने तीन साल पहले तलाक के कागजात दिल्ली में जमा करवाए थे, लेकिन कोर्ट से अभी तक कोई नोटिस नहीं मिला। कागजों में अभी भी वो पूरे तरीके से उनकी पत्नी है, कानून के अनुसार वो अभी भी शादीशुदा है, ऐसे में वो किसी और से शादी बिल्कुल भी नहीं कर सकती है। सरकार को इस मामले की जांच करनी चाहिए। इसके साथ ही अरविंद का कहना है कि सरकार को उसके दस्तावेजों की जांच भी करनी चाहिए। पता नहीं Pakistan जाने के लिए उसने कौन से फर्जी दस्तावेज भी बनाए हैं। दस्तावेजों की जांच के अलावा अरविंद ने सरकार से गुजारिश भी लगाई है कि Anju के पासपोर्ट को रद्द भी कर देना चाहिए। जैसे ही वो भारत वापस लौटेगी वो उसके खिलाफ एफआईआर भी अब दर्ज करवाने वाले हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि Anju जो भारत की रहने वाली है, उसने पति को Pakistan जाने के बाद जानकारी दी थी कि वो अपने दोस्त के घर जयपुर में आई है। यानी कि कुल मिलाकर बहुत से झूठ Anju के द्वारा बोले गए थे। कहा गया था कि वो जयपुर अपने दोस्त की शादी में जा रही है। कंपनी में कहा गया था कि वो गोवा में अपने किसी फ्रेंड के पास जा रही है या अपनी किसी बहन के पास जा रही है। बहुत से झूठ बोले गए थे, लेकिन जब उनकी वीडियोस काफी ज्यादा वायरल होते हुए नजर आई और उनका जो एक सच था वो सबके सामने जब आ चुका था, तो उसके बाद जब उनके पति अरविंद ने उनसे सवाल किए तो उन्होंने बता दिया कि फिलहाल वो Pakistan में है और अपने एक फ्रेंड के पास रह रही हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी झूठ कहा था कि वो शादी बिल्कुल भी नहीं करने वाली है, लेकिन बाद में ये खबरें सामने आई कि उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन भी कर लिया था। फिर साथ ही साथ ये भी सामने आया कि उन्होंने अपना नाम बदलकर फातिमा भी रख लिया था और फिर ये खबरें भी सामने आई कि उन्होंने फिर वहां जाकर यानी कि Pakistan जाकर शादी भी कर ली थी।
साथ ही साथ Anju ने भी मीडिया से जब बातचीत की तो उन्होंने कहा कि सीमा हैदर से जो उनकी तुलना की जा रही है वो सरासर गलत है। उन्होंने कहा है कि वो पूरे ऑफिशियल कागजात के साथ वीजा अप्लाई करके Pakistan पहुंची है, ना कि वो किसी फर्जी दस्तावेजों के साथ Pakistan पहुंची है। जैसे सीमा हैदर नेपाल के बॉर्डर को क्रॉस करती हुई आई है, वैसा उन्होंने कुछ भी नहीं किया है। लीगली सारी फॉर्मेलिटीज उन्होंने पूरी की है और उन्होंने ये भी कहा है कि वो अपने बच्चों को जल्द से जल्द Pakistan लेकर आएगी। लेकिन अब देखना ये होगा कि जब अगले महीने 26 तारीख को यानी कि 26 अगस्त को Anju भारत वापस आएगी तो क्या कुछ भारत में खलबली जो है देखने को मिलेगी, क्या-क्या जो है हलचल भारत में देखने को मिल सकती है, कैसा रिएक्शन जो है भारत का सामने आएगा, पति का क्या रिएक्शन होगा, क्या पति ये एक मंजूरी देगा कि उनके बच्चों को वो Pakistan भेज दे या फिर नसरुल्लाह खुद ही भारत पहुंचकर उनके बच्चों को वापस अपने साथ ले जाएंगे। ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए आप सभी बने रहिए Nation Speaks के साथ।